हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है बेटा आप सभी का। आज हम आपके लिए लेकर आए एक नया टॉपिक जो कि सिग्निफिकेंट फिगर की ट्रिक, इन्हीं के ऊपर हम वर्क कर रहे हैं। आज हम थोड़े हैवियर स्टैंडर्ड के क्वेश्चन लेकर आए हैं जिनके ऊपर बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं कुछ क्वेश्चंस के साथ। सबसे पहले अपने पास कोई क्वेश्चन है सिग्निफिकेंट ट्रिक के लिए, यहाँ पर मैं ट्रिक्स लिख ही देता हूँ, ठीक है, ट्रिक्स फॉर सिग्निफिकेंट फिगर, ठीक है। ये आपके फिजिक्स में भी, बायोलॉजी में भी, केमिस्ट्री में हर जगह काम आती हैं। तो बेटा कुछ एक टर्म है, जैसे कि मान लिया मेरे पास है 5.42 मल्टीप्लाई बाय ten raise to power 19, ठीक है। ये मेरे पास कोई दे रखी है, सिग्निफिकेंट फिगर दे रखी है, इसके लिए आप क्या करोगे, ठीक है। अब सिग्निफिकेंट फिगर तो निकालना अपने को इसमें, ठीक है, दे नहीं रखी। चलिए, हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत आप सभी का। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नया टॉपिक सिग्निफिकेंट फिगर से, कुछ एक हायर टर्म की प्रॉब्लम्स लेकर आए हैं, ठीक है। कुछ एक हायर प्रॉब्लम्स को सोल्व करेंगे जो कि आपके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि काम आने वाली हैं। तो पहली जो अपने पास प्रॉब्लम है वो जैसे कि अपने पास अगर क्वेश्चन दे रखे है five point four two into ten raise to power nineteen, suppose अपने पास ये दे रखा है। अब आप इसमें बताओगे, ये तो मैं रूल ऑलरेडी बता चुका हूँ, जो कांस्टेंट टर्म होती है उनके लिए आप इनफाइनाइट सिग्निफिकेंट बोलते हो, परंतु यहाँ से भी अगर आपने को निकालनी पड़ जाए तो क्या करते हो आप, जो टेन रेज टू पावर है इसको काउंट तो नहीं करते, इसलिए अपने पास यहाँ से कितनी सिग्निफिकेंट मिलती है, थ्री सिग्निफिकेंट। थ्री सिग्निफिकेंट अपने को क्या मिलती है, यहाँ से वैल्यू मिलती है थ्री सिग्निफिकेंट, ठीक है, कर लोगे। दूसरा है अगर अपने पास कोई वैल्यू गिवन है, ठीक है, सपोज अपने पास कोई वैल्यू गिवन है one point zero, one point two zero zero, ठीक है, into ten raise to power minus two, ये कोई वैल्यू गिवन है। अगर आप इसमें सिग्निफिकेंट निकालोगे तो क्या करोगे, मैंने बताया था अगर वे पॉइंट के बाद जीरो आई हुई है तो काउंट होती हैं, पॉइंट के बाद वाली जीरो काउंट होती है, तो इसमें टोटल सिग्निफिकेंट कितनी मिल गई, फोर। इसमें टोटल सिग्निफिकेंट कितनी मिली, four. Ten raise to power को आप काउंट नहीं करते, टेन रेज टू पावर कुछ भी हो उसको आप काउंट नहीं करते। समझ में आ गया? मैंने आपको ये बताया था, अगर मान लीजिए यहाँ पर ये होता, ये होता अपने पास, तो हम यहाँ पर कितनी बोलते कि कितनी सिग्निफिकेंट है, टू। कितनी सिग्निफिकेंट फिगर है, टू है, परंतु यहाँ पर पॉइंट के बाद जीरो आई है इसलिए हम इनको काउंट करते हैं, ठीक है। कर लोगे, कर लोगे, चलिए ठीक है। इसके अलावा अपने पास एक नए स्टैंडर्ड का एक नया क्वेश्चन, ठीक है, देख लेते हैं, जो कि अपने पास 2.0 point zero into ten raise to power twelve ये अपने पास गिवन है, divided by eight point three three zero into ten raise to power eight, ये अपने पास। अगर इस तरह की आपके पास प्रॉब्लम आ जाती तो क्या करोगे, इस तरह की प्रॉब्लम्स को क्या करोगे। देखिए सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना है, आप इनको तो रहने दीजिए, एक साइड में आप जो पहले वाले हैं इनको उठाइए, ठीक है, इनको डिवाइड कीजिए 2.0 डिवाइडेड बाय 8.330, 8.330। तो अब यहाँ पर सिग्निफिकेंट देखिए कितनी है अपने पास, कितनी यहाँ से पॉइंट के बाद की जीरो काउंट होती है, इसलिए टू सिग्निफिकेंट। यहाँ पर कितनी है, पॉइंट के बाद वाली जीरो काउंट हो कितनी है, फोर सिग्निफिकेंट। तो यहाँ से डिवाइड करने के बाद जो भी अपना आंसर मिलेगा उसमें अपने को कितनी सिग्निफिकेंट तक चलना है, मिनिमम सिग्निफिकेंट तक चलना है, जो कि बात मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ आपको। तो इनको जब सोल्व करते हो तो आपके पास वैल्यू मिलती है zero point two four zero zero nine six, ये अपने को वैल्यू मिलती है। अब यहाँ पर अपने को कितने तक चलना है, टू सिग्निफिकेंट तक। तो टू सिग्निफिकेंट कौन कौन से है, ये रहे अपने पास। फिर हम क्या करते थे, नेक्स्ट टर्म को चेक करते थे, नेक्स्ट टर्म फाइव या फाइव से बड़ी है तो हम पहले में एक ऐड कर देते थे, अदरवाइज अपने को जरूरत नहीं होती। इसलिए यहाँ से आंसर कितना मिलेगा, zero point two four, two significant. Answer में तो आपका सेम मिल गया, परंतु रही बात अब आपकी किसकी, ten raise to power twelve और ten raise to power eight की। इनके लिए ट्रिक में क्या करोगे आप, आप एज इट इज लिखोगे ten raise to power twelve divided by ten raise to power eight. आप इसमें से जस्ट माइनस कर दीजिए, डायरेक्ट डायरेक्ट आप इसमें से क्या कीजिए, माइनस कर दीजिए ten raise to power four. तो अब आप इसको क्या करोगे, यहाँ पर लिख लोगे, ठीक है, तो अपना आंसर कितना मिल जाएगा, जीरो पॉइंट टू फोर, ठीक है, multiply by ten raise to power four, ये अपने पास आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ से, अब यहाँ से क्या होता है, अब वो कहेगा कि ये करेक्ट आंसर है या नहीं है, वो आपको देगा, इसी तरह से देगा, परंतु बेटा ये भी आपके पास करेक्ट आंसर नहीं है, ये तो अपने पास वैल्यू आई है ten raise to power something, कुछ भी हम उनको काउंट तो करते नहीं, अपने को रखना कितना है, टू सिग्निफिकेंट ही रखना है। परंतु ध्यान रखना, अगर कभी भी ऐसी वैल्यू मिल जाए, कभी भी आपके पास ऐसी वैल्यू मिल जाए तो आपको क्या करोगे, पॉइंट से पहले एक नॉन जीरो को लेके आना जरूरी होता है, पॉइंट से पहले एक नॉन जीरो को लेके आना जरूरी होता है। तो आप इसमें से क्या करोगे, आप कर दोगे 2.4, टू सिग्निफिकेंट अब भी है, टू सिग्निफिकेंट अब भी थी, परंतु अब यहाँ पर 2.4 कर दोगे, multiply by ten raise to power कितनी हो जाएगी, हमने एक पॉइंट इस तरह बढ़ा दिया, कितनी हो जाएगी अपने पास, three, ten raise to power three. This is the correct answer, this is correct answer. I hope बेटा आपको समझ में आ गया होगा। इस तरह से आप निकाल सकते हो करेक्ट आंसर कैसे निकलेगा। वो आपको ऑप्शन में ये भी देगा, वो आपको ऑप्शन में ये भी देगा, वो आपको ऑप्शन में ये भी देगा, परंतु आपको ध्यान रखना है कौन कौन सी बातों का। पहले तो आप इनको डायरेक्ट डिवाइड कीजिए, डिवाइड करने के बाद आप जो भी आंसर निकालिए, जितना आपके पास स्मॉल सिग्निफिकेंट है वहां तक पहुंचिए, वहां वही आंसर में जाना आपके पास, फिर उसे नेक्स्ट टर्म को आपको चेक करना है। नेक्स्ट टर्म अगर आपकी फाइव या फाइव से बड़ी है तो आपको पहले वाली टर्म में एक बढ़ा देना है, अगर नहीं है तो एज इट इज लिख देना है। फिर उसके बाद आप जो ये ten raise to power twelve है या फिर जो भी है टेन रेज टू पावर है, उनको डिवाइड करोगे। डिवाइड करने के टाइम आप जस्ट को आपको करना क्या है, जो बड़ी टर्म उसमें से छोटी टर्म को माइनस कर देना है। आपके पास जो भी मिलेगा आप उसको मल्टीप्लाई में ten raise to power four लिख देना। अब यहाँ से आपके पास भी करेक्ट आंसर नहीं मिलता, इसको करेक्ट करने के लिए आपको करना क्या है, ध्यान रखना, आप पॉइंट से पहले क्या करना, अपने को एक नॉन जीरो वर्ड लेके आना है। नॉन जीरो कौन सा था, अगर मैं इसको आगे कर दूं तो 2.4 बन जाएगा। यहाँ पर भी अपने पास 2 सिग्निफिकेंट ही है, परंतु यहाँ पर कितना हो जाएगा, टेन रेज टू पावर थ्री हो जाएगा। This is the correct answer. I hope आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो इस तरह से आप निकालते हो किस वैल्यू को, कोई भी वैल्यू अगर आपको मिलती है तो ऐसे निकालनी है आपको, कर लोगे। चलिए चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। बेटा बहुत ही ध्यान से पढ़ने की जरूरत है। सिग्निफिकेंट फिगर का आज लास्ट टॉपिक है, इसके बाद आपकी सारी की सारी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएंगी। ठीक है, मैंने किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम्स नहीं छोड़ी है। अगर आप फिजिक्स में अप्लाई करो, केमिस्ट्री में करो, कहीं पर भी करो अप्लाई, आपको मिलेगी ही नहीं प्रॉब्लम। ठीक है, चलिए अगली प्रॉब्लम की तरफ चलते हैं। अपने पास क्या होगा, अगली प्रॉब्लम हम लिख के लेके आए हैं कुछ इस तरह से। अगर वैल्यू मिल जाती है अपने पास two point one one three into ten raise to power three four, sorry four, और अब की बार आपके पास वो पहली बार डिवाइड में था, अब की बार प्लस में है, तो आप nine point two into ten raise to power four, इस तरह से अगर आपको गिवन हो तो कैसे सोल्व करोगे। ठीक है, डिवाइड की हमने पढ़ ली, मल्टीप्लाई की हम पढ़ चुके हैं, प्लस की अब देख लेते हैं। प्लस करने पर क्या होता है, तो आपको करना क्या है, इसको उठाइए और इसको उठाइए, पहले प्लस कीजिए 2.113 और 9.2, इसको ऐड कीजिए 313.11, ये मिलता है। अब आपको करना क्या था, मैंने बताया था ऐड करते टाइम आप यूं करके देख लेना, जो पॉइंट के बाद मैक्सी मिनिमम पॉइंट के बाद मिनिमम, मिनिमम डिजिट तक आपको चलना है, तो वहां तक आंसर मिलेगा आपका, मिलेगा 11.3, 11.3। अब यहाँ पर भी ten raise to power four है, यहाँ पर भी ten raise to power four है, आपको एज इट इज उठा के लिख देना है, multiply by ten raise to power four, multiply by ten raise to power four. परंतु मैंने अभी भी आपको एक चीज़ बताई थी, अब यहाँ से अपने को देखना क्या है, अब अपने को चेक क्या करना है, ये तो पास अपने पास मिली गई, अब अपने को चेक क्या करना है कि यहाँ पर पॉइंट जो है वो एक ही पॉइंट से पहले एक ही अपने पास सिग्निफिकेंट होना चाहिए, पॉइंट से पहले एक ही अपने पास नॉन जीरो सिग्निफिकेंट होना चाहिए। तो मैं इसको कितना लिख दूं, one point one three into ten raise to power कितना हो जाएगा। मैंने अगर इस तरफ बढ़ाई ये वैल्यू, मैंने इस तरफ इसको इंक्रीज किया तो यहाँ पर कितना हो जाएगा अपने पास, एक वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी, तो ten raise to power four five Ten raise to power five हो जाएगा अपने पास, है ना? समझ में आ गया? अगर आप इसमें, अगर आप इसमें से क्या करते हो, यहाँ से ये पॉइंट इसको नीचे दस लेके आते हो और ऊपर लेके जाते हो तो आपके पास वैसे माइनस में हो जाएगा तो 113 बन जाएगा। अगर आप इस पॉइंट को आगे की तरफ बढ़ाते हो तो ये वैल्यू बढ़ा दीजिए, पीछे की तरफ बढ़ाते हो पॉइंट को तो इसको घटा दीजिए। अगर इस पॉइंट को आगे की तरफ लेके जाते हो तो एक वैल्यू बढ़ा दीजिए और उसको पीछे की तरफ लेके जाते हो पॉइंट को, जैसे कि पिछले में हमने किया था तो वहां पर हमने एक पॉइंट ऊपर वाला कम कर दिया था। I hope आपको समझ में आ गया होगा। हमने अब इस पॉइंट को आगे लेके गए हैं तो एक पॉइंट हमने बढ़ा दिया, इसकी भी एक वैल्यू को बढ़ा दीजिए, ठीक है। इस तरह से कर सकते हो तो ये अपने पास करेक्ट आंसर मिलेगा, ये अपने पास करेक्ट आंसर मिलेगा। समझ में आ गया? ठीक है, कर लोगे? चलिए अगली टर्म है अपने पास, एक नई प्रॉब्लम है जो कि कुछ इस तरह से है। कोई टर्म है सपोज अपने पास five zero point zero zero multiply one four zero point zero, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करने के बाद एक नई तरह का क्वेश्चन है, ध्यान से समझना। आपको सेवन थाउजेंड मिलता है आंसर, और आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको ये आंसर मिलेगा, ठीक है। अब देखते हैं इसमें कितना सिग्निफिकेंट है बेटा। सिग्निफिकेंट की बात की मैंने, कितना है? फोर, क्योंकि पॉइंट के बाद की जीरो काउंट होंगी। इसमें भी कितना है? फोर, क्योंकि पॉइंट के बाद की जीरो काउंट होगी। तो फोर सिग्निफिकेंट यहाँ पर, फोर सिग्निफिकेंट यहाँ पर है, तो अपने को यहाँ पर फोर सिग्निफिकेंट चाहिए। अपने को कितना चाहिए? फोर सिग्निफिकेंट चाहिए। अब फोर सिग्निफिकेंट चाहिए तो क्या करना पड़ेगा अपने को? बट यहाँ पर तो कितना है, इसमें कितना है? वन है, इसमें कितना है? वन है। क्यों है? क्योंकि लास्ट वाली जीरो को हम काउंट नहीं करते, तो इसलिए यहाँ पर तो कितना है? वन सिग्निफिकेंट है। परंतु अगर मैं ऐसा कर दूं, इसको seven zero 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 point लगा दूं, पॉइंट लगा दूं, तो ये सात हजार मेरे पास कंप्लीट हो गया। अब पॉइंट से पहले की जीरो तो काउंट होती है, तो कितना मिल जाएगा यहां से? फोर सिग्निफिकेंट, फोर सिग्निफिकेंट। परंतु अपने को चाहिए क्या? अपने को क्या चाहिए? आंसर में क्या मिला अपने को? इस तरह से मिला है। हम इसको करें क्या क्या? अब अपने को आंसर तो चाहिए पूरा ही सात हजार, ठीक है। तो इसको सोल्व करने के लिए आपके पास वैल्यू कैसे मिलेगी? अगर आप इसको seven point zero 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 लिख दो तो भी कितनी है? फोर सिग्निफिकेंट ही है, बात तो वही है। परंतु अपने को आंसर में तो सात हजार चाहिए, क्योंकि मल्टीप्लाई करने के बाद तो यही मिलता अपने पास। तो मैं इसको लिख दूंगा जितनी जीरो यहाँ पर है उतना ही ten raise to power three, उतना ही मैं उसको टेन रेज टू पावर में लेके जाऊंगा।
इंपॉर्टेंट है, ये आपका फाइनल आंसर मिलेगा, वो आपको आंसर में ये भी देगा ये भी देगा। देखो क्या किया मैंने बेटा, फिर से समझना क्या किया, हमने इनको मल्टीप्लाई किया, मल्टीप्लाई करने के बाद ये आंसर मिला। परंतु अपने को ये पता है जितनी सिग्निफिकेंट यहाँ पर होती है, जितनी यहाँ पर होती है, अगर उतनी ही अपने पास कहाँ पर होनी चाहिए, यहाँ पर होनी चाहिए। या फिर मल्टीप्लाई में हमने क्या देखा था, जितनी सिग्निफिकेंट यहाँ पर और एक जगह कम है, एक ज़्यादा एक कम, तो कम वाली को यूज़ करते थे। परंतु अब की बार क्या अपने पास इक्वल है तो इक्वल चाहिए अपने को, परंतु आंसर में तो अपने को कितना मिला, वन सिग्निफिकेंट मिला। अब वन सिग्निफिकेंट को बनाना कितना था अपने को, फोर सिग्निफिकेंट। तो मैंने क्या किया, इसको बाद में पॉइंट लगा लिया, बाद में पॉइंट लगा लिए, फोर तो सिग्निफिकेंट बन गया, फोर सिग्निफिकेंट बन गया, परंतु मेरे पास यहाँ पर पॉइंट लग गया। मेरे को ऐसा काम करना कि मेरे पास सात हज़ार में मिल जाए, सेवन थाउजेंड भी मिल जाए और मेरे पास सिग्निफिकेंट फिगर भी कंप्लीट आ जाए। तो मैंने क्या किया, इसको कन्वर्ट कर लिया इस तरह से, इसको कन्वर्ट इस तरह से कर लिया तो मेरे पास यहाँ पर फोर सिग्निफिकेंट भी मिल गई और इनको हम काउंट करते ही नहीं, तो ये अपना फाइनल आंसर इस तरह से मिलता है। I hope बेटा आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए आगे की तरफ एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं, छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, उनको सोल्व कर लेते हैं। चलिए, ज़्यादा फास्ट तो नहीं हो रहा है, चलिए देख लेते हैं। अपने पास टर्म है one one two five six zero divided by five point six fifty six, sorry fifty six point two eight, ये अपने पास fifty six point two eight है। और अपने पास इनको जब आप मल्टीप्लाई करते हो तो आपको मिलता है टू थाउजेंड के करीबन आपको वैल्यू मिलती है। सपोज आपको गिवन है और आपसे सिग्निफिकेंट फिगर निकालवा रहा है, आपसे वैल्यू जानना चाहता तो क्या करोगे, यहाँ से सिग्निफिकेंट कितनी है, कितनी है, छः नहीं है बेटा, छः नहीं है क्योंकि लास्ट वाली जीरो को काउंट नहीं करते। फाइव सिग्निफिकेंट कितनी है, फाइव सिग्निफिकेंट, यहाँ पर कितनी है, फोर सिग्निफिकेंट। तो अभी अभी हम हमने बताया था अगर फाइव और फोर अगर कम और ज़्यादा तो आप कम वाली सिग्निफिकेंट लेते हो। कितनी यहाँ पर, कितनी यहाँ पर वन सिग्निफिकेंट है, पर मेरे को इसको चार सिग्निफिकेंट में कन्वर्ट करना तो two zero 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 point लगा सकता हूँ, पॉइंट से पहले के तो काउंट हो सकती है, परंतु ये वैल्यू क्या है, वैल्यूएबल नहीं है, ये मान्य नहीं है, इसको हम मानोगे नहीं। यहाँ पर चार सिग्निफिकेंट तो मिल गए आपको, परंतु आप क्या करोगे, टू कितना बनाना आपको, फोर सिग्निफिकेंट बनाना है, तो इसको टू पॉइंट जीरो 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 लिख लो, कितना हो गया फोर सिग्निफिकेंट। और आपको कितना चाहिए, पूरा दो हज़ार चाहिए, तो कितना करना, ten raise to power three, ये आपका फाइनल आंसर मिल जाएगा। है ना सिंपल, सिंपल सी ट्रिक है ना, कर लोगे। चलिए एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, एक और प्रॉब्लम ले लेते हैं। प्रॉब्लम अपने पास twenty point zero multiply by hundred point zero, ठीक है, ये वैल्यू अपने पास अगर अपने पास ये वैल्यू है तो क्या होगा, देखना अभी कितने सिग्निफिकेंट, थ्री सिग्निफिकेंट, कितने सिग्निफिकेंट, कितने यहाँ पर पॉइंट के बाद वाली जीरो काउंट होती है या नहीं होती है, फोर सिग्निफिकेंट। इनको मल्टीप्लाई करोगे तो कितना मिलेगा, टू थाउजेंड। अब यहाँ पर भी कितने चाहिए आपको, फोर सिग्निफिकेंट, परंतु कितना मिला, वन सिग्निफिकेंट। किसके नाम का, इस टू के नाम का। तो मैं क्या करूँगा, टू जीरो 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 पॉइंट लगा लूँगा, मेरे पास बन गया, मेरे पास तैयार हो गया। अब मेरे को क्या करना है, इसको चेंज करना किसमें, सिग्निफिकेंट में। सिग्निफिकेंट में चेंज करना तो मैं क्या करूँगा, एक मिनट, फोर नहीं चाहिए भाई, इसमें, इसमें अपने से कम वाला लेना है ना, हाँ कम वाला लेना है तो थ्री सिग्निफिकेंट तक चलना पड़ेगा यहाँ तक। तो मेरे पास आएगा ये, ठीक है, ये वैल्यू मिलेगी। अब मेरे पास कितना चाहिए आंसर में, ये चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, थ्री सिग्निफिकेंट तक रखना है, two point zero zero into ten raise to power three. अब इसको और इसको मल्टीप्लाई करोगे तो यही मिलेगा, ये भी क्वेश्चन सोल्व हो गया, ये भी अपने को मिल गया। सिग्निफिकेंट भी जितनी चाहिए थी, मिनिमम चाहिए थी, मिनिमम मिल गई, तो ये आपके पास आंसर मिल जाएगा। आई होप बेटा आपको समझ में आ गया होगा, कर लोगे, ठीक है, ठीक है, कर लेना इसको, ठीक है। एक और, बस एक और सिग्निफिकेंट फिगर को आज हम फिनिश करते हैं लास्ट प्रॉब्लम के साथ। इसके अलावा एक और प्रॉब्लम ले रखी है। चलिए 86 मल्टीप्लाई बाय 23 is equal to मिलता है nine one nine seven eight, ये मिलता है मेरे को। कितनी सिग्निफिकेंट है, टू, कितनी है, टू, कितनी चाहिए, टू ही चाहिए, कितनी चाहिए, टू ही चाहिए। तो अपने को क्या करना है, नेक्स्ट टर्म चेक करनी, फाइव या फाइव से बड़ी है तो फाइव से बड़ी है तो इसको कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा, ये बन जाएगा तो कितना चाहिए अपने को, यहाँ पर पीछे जीरो जीरो कर देनी है, टू थाउजेंड अपने पास मिल जाता है। अब अपने पास क्या चाहिए, टू सिग्निफिकेंट ही काउंट करनी है। अब यहाँ पर कितनी है, वन सिग्निफिकेंट है, बनानी कितनी है, इनके अकॉर्डिंग बनानी है। यहाँ पर कितनी थी, टू सिग्निफिकेंट थी, तो कितना लिख दूँ, टू पॉइंट जीरो, कितना लिख दूँ, टू पॉइंट जीरो, टू सिग्निफिकेंट हो गई, multiply ten raise to power three, यही तो चीज़ मिल गई जितनी अपने को चाहिए थी। आई होप बेटा आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। सिग्निफिकेंट फिगर को ऐसे आप चुटकियों में सोल्व करोगे। इसके अलावा अगर डिफरेंट टाइप का एक क्वेश्चन और है अगर आपको मिल जाता है तो चलिए eight point nine into ten fifty six, ये अपने पास, ये है अपने पास। आपको इसका आंसर मेरे को कमेंट बॉक्स में बताना है।
कमेंट बॉक्स में आप मेरे को आंसर बताओगे कितना सिग्निफिकेंट मिलेगा और कितनी वैल्यू मिलेगी। बेटा ये था सिग्निफिकेंट फिगर का टॉपिक, जो कि हमने हर तरह की प्रॉब्लम को सोल्व कर लिया है। कोई भी हमने प्रॉब्लम छोड़ी नहीं है, हर तरह की मल्टीप्लाई डिवीजन है, जो भी अपने पास ऐड का सब्सट्रैक्ट का है, सभी की सभी हमने प्रॉब्लम्स को शेयर किया है, सभी को हमने सोल्व किया वन बाय वन। तो आई होप बेटा आपको ने एंजॉय किया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर दे देना, ठीक है, क्योंकि अपने को पता लगता रहेगा, ठीक है, कि आपको अच्छी लगी या नहीं, और कमेंट करके ज़रूर बताना, ठीक है। अगर कोई भी डाउट रहता है, कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बता सकते हो, हम उनको समझाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में किसी नए टॉपिक के साथ। अपना सिग्निफिकेंट यहीं तक था, इसका सफ़र अपने साथ यहीं तक था, इसके सफ़र से अब हम अलग होते हैं, ठीक है। All the best.